hello students, इस video में आप लोगों का स्वागत है। इस video में हम लोग त्रिकोणमिति के महत्वपूर्ण सूत्र को देखेंगे। तो चलिए स्टूडेंट्स स्टार्ट करते हैं। तो त्रिकोणमिति के महत्वपूर्ण जो सूत्र है उसको सबसे पहले हम एक समकोण त्रिभुज से स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैं समकोण त्रिभुज बना लेता हूँ। समकोण त्रिभुज किसे कहते हैं स्टूडेंट्स? जिसका एक कोण नब्बे अंश का होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर मैं समकोण त्रिभुज बना लेता हूँ। ठीक है स्टूडेंट्स, यह एक समकोण त्रिभुज है जहाँ पर बी जो होता है वह नब्बे अंश का कोण बना रहा है, ठीक है। अब इसमें हम लोग एक न्यून कोण मानते हैं, जैसे कि यहाँ पर मैं सी को न्यून कोण माना थीटा। तो एक बात याद रखना स्टूडेंट्स, जो न्यून कोण जो होता है उसका सम्मुख जो भुजा होती है वह हमेशा लंब कहलाती है, हमेशा लंब कहलाती है, अर्थात ए बी जो है वह एक लंब है। और यहाँ पर जो बी सी जो भुजा है वह आधार है और यहाँ पर जो ए सी जो है वह एक कर्ण है। तो इस समकोण त्रिभुज के सहारे से हम त्रिकोणमिति के महत्वपूर्ण सूत्र को देखेंगे। तो चलिए देखते हैं। पहला जो त्रिकोणमिति का जो फार्मूला जो होता है वह साइन थीटा का होता है, ठीक है। यहाँ पर थीटा जो है वह एक न्यून कोण है स्टूडेंट्स। अब दूसरा जो होता है त्रिकोणमिति का जो फार्मूला वह कॉस थीटा होता है, ठीक है स्टूडेंट्स। और तीसरा जो होता है वह टेन थीटा का होता है, ठीक है। और हमारा चौथा जो होता है स्टूडेंट्स वह कॉट थीटा का होता है और पांचवा जो होता है वह सेक थीटा का होता है और हमारा छठा जो होता है वह कोसेक थीटा का होता है। तो इसका नाम को आप लोग एक बार याद कर लेना स्टूडेंट्स। पहला जो होता है वह साइन थीटा, दूसरा कॉस थीटा, तीसरा टेन थीटा, चौथा कॉट थीटा और पांचवा सेक थीटा और छठा जो होता है वह कोसेक थीटा होता है। तो इस त्रिकोणमिति का फार्मूला जो है इस समकोण त्रिभुज के आधार पर हम लोग ज्ञात करेंगे। तो साइन थीटा का जो फार्मूला जो होता है वह लंब बटे कर्ण होता है स्टूडेंट्स, लंब बटे कर्ण। तो यहाँ पर लंब है हमारा ए बी और कर्ण जो है हमारा ए सी, ठीक है स्टूडेंट्स। अब यहाँ पर कॉस थीटा का जो फार्मूला जो होती है वह आधार बटे कर्ण होती है। तो आधार है हमारा बी सी और कर्ण है हमारा ए सी, ठीक है स्टूडेंट्स। अब जो टेन थीटा का जो फार्मूला जो होती है वह लंब बटे आधार होता है। तो देखो लंब है हमारा ए बी और आधार है बी सी। ठीक है स्टूडेंट्स, अब चौथा जो होती है कॉट थीटा। तो इस समकोण त्रिभुज के सहारे से कॉट थीटा का जो फार्मूला जो होती है वो आधार बटे लंब होती है। तो आधार है बी सी और लंब है ए बी। ठीक है स्टूडेंट्स, अब सेक थीटा का जो फार्मूला जो होती है वह होती है कर्ण बटे लंब, सॉरी कर्ण बटे आधार होती है। सेक थीटा का जो फार्मूला जो होती है वह कर्ण बटे आधार होती है। तो कर्ण है ए सी और आधार है बी सी। ठीक है स्टूडेंट्स, अब लास्ट हमारा कोसेक थीटा का जो सूत्र जो होती है वह होती है कर्ण बटे लंब। तो कर्ण है ए सी और लंब है ए बी। ठीक है, इस सूत्र को आप लोग याद ही कर लेना स्टूडेंट्स। इस सूत्र को याद करने के लिए मैं आप लोगों को एक trick बताता हूं ताकि आप लोगों को इजीली तरीके से यह फार्मूला याद हो जाए और भविष्य में आप लोग कभी भी भूल नहीं सकोगे। ठीक है, तो इस सूत्र को याद करने के लिए एक trick है, इसको आप लोग लिख लेना, नोट कर लेना और याद कर लेना, लाल बटे कक्का। ठीक है, इस trick के माध्यम से इन छयों त्रिकोणमिति सूत्र का फार्मूला इजीली तरीका से याद कर सकते हो आप लोग। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ का जो रेशियो है एल बटे के, एल मिस होता है लंब और के मिस होता है कर्ण। तो लंब बटे जो कर्ण जो होता है वह साइन थीटा का होता है और ए का मतलब आधार होता है और के का मतलब कर्ण। तो आधार बटे कर्ण जो होता है वह कॉस थीटा का होता है। ठीक है स्टूडेंट्स, अब यहाँ पर एल बटे ए लंब बटे आधार, इसका अर्थ है वो किसका फार्मूला है, वह टेन थीटा का। ठीक है स्टूडेंट्स, अब इसके हम लोग जस्ट उल्टा देखेंगे, आधार बटे लंब, आधार बटे लंब यह कॉट थीटा का होता है और कर्ण बटे आधार जो होता है वह सेक थीटा का होता है और कर्ण बटे जो लंब जो होती है वह कोसेक थीटा का होती है। तो इस छोटे से trick के माध्यम से आप लोग इस छयों त्रिकोणमिति सूत्र का फार्मूला इजीली तरीके से याद कर सकते हो फ्रेंड्स। तो आप लोग इस सूत्र को अच्छे से याद कर लेना ताकि आप लोगों को question बनाने में किसी भी प्रकार की परेशानी नहीं होगी। तो हम लोग नेक्स्ट video में हम लोग नेक्स्ट फार्मूला को देख, देखेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you for watching this video.